नमस्कार, मैं स्वतंत्र कुमार और आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल शॉर्ट हैंड टीम पर। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में जनसत्ता से नौ सौ छियासठ शब्दों के डिक्टेशन को हम लोग लेने वाले हैं। इसे हम लोग केवल एक स्पीड में लेंगे, 100 की स्पीड में। अगर आपको कम या अधिक स्पीड की ज़रूरत है, यानी 100 से कम या अधिक स्पीड अगर आप चाहते हैं, तो आप यूट्यूब पर वीडियो देखते समय ही स्पीड को कम या अधिक कर सकते हैं। इस डिक्टेशन में हमने कॉमा, विराम, प्रश्नवाचक या पैरा को काउंट नहीं किया हुआ है। अगर आपको इस डिक्टेशन के पीडीएफ की ज़रूरत है या इसमें आए हुए महत्वपूर्ण शब्दों की आउटलाइन को अगर आप जानना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज़रूर ज्वाइन कर लें। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक इसी वीडियो के ठीक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। तो 100 की स्पीड में आपका डिक्टेशन स्टार्ट होगा पाँच सेकंड के बाद। तब तक के लिए आप रेडी रहें। स्टार्ट। दूरसंचार के क्षेत्र में 100 फीसद विदेशी प्रत्यक्ष निवेश की मंजूरी से इस क्षेत्र में तेजी से सुधार की उम्मीद की जा रही है। विराम। अभी तक इसमें उनचास फीसद एफडीआई की इजाजत थी। विराम। दरअसल कॉमा पिछले कुछ समय से दूरसंचार कंपनियां काफी दबाव महसूस कर रही थीं। विराम। प्रमुख दूरसंचार कंपनियों पर बड़ी देनदारियां हैं। विराम। सरकार लगातार उन्हें चुकाने का दबाव बनाती रही है कॉमा पर वे आंशिक भुगतान ही कर पाई हैं। विराम। हालांकि पिछले दिनों इसके लिए कंपनियों को अपने शुल्कों में बढ़ोतरी भी करनी पड़ी। विराम। इस तरह प्रतिस्पर्धी माहौल कुछ असंतुलित होता दिखने लगा। विराम। ऐसे में सरकार ने न सिर्फ दूरसंचार कंपनियों में विदेशी निवेश की छूट कॉमा बल्कि उन्हें बकाया रकम चुकाने की चार साल की मोहलत भी दे दी है। विराम। अब समायोजित सकल राजस्व यानी एजीआर की परिभाषा भी बदली जाएगी कॉमा जिसके तहत कंपनियों को केवल दूरसंचार से संबंधित आय पर कर भुगतान करना पड़ेगा। विराम। उससे जुड़े दूसरे कारोबारों को उसमें समायोजित नहीं किया जाएगा। विराम। नए नियमों के तहत स्पेक्ट्रम खरीद को भी लचीला बनाया गया है और अगर कोई कंपनी चाहे कॉमा तो 10 साल बाद अपना स्पेक्ट्रम वापस भी कर सकती है। विराम।
स्वाभाविक ही सरकार के इस फैसले से दूरसंचार कंपनियां संतुष्ट और उत्साहित हैं विराम उनका कहना है कि इस फैसले से डिजिटल इंडिया के सपने को गति देने में काफी मदद मिलेगी विराम पैरा दूरसंचार के क्षेत्र में प्रतिस्पर्धी वातावरण बनाने के उद्देश्य से निजी कंपनियों को बढ़ावा दिया गया था विराम उनमें प्रत्यक्ष विदेशी निवेश की सीमा उनचास फीसद तक कर दी गई थी विराम निसंदेह उसका लाभ भी मिला विराम निजी कंपनियों के इस क्षेत्र में उतरने से मोबाइल और इंटरनेट सेवाओं में तेजी आई विराम स्पेक्ट्रम नीलामी से सरकार का राजस्व भी बढ़ा विराम प्रतिस्पर्धी वातावरण का ही नतीजा है कि कंपनियों ने अपने ग्राहक बनाने के लिए अपनी दरों में लगातार कटौती की विराम अब हर घर तक मोबाइल और इंटरनेट सेवा की पहुंच सबकी क्षमता के भीतर सुनिश्चित हो रही है और दूरसंचार के मामले में भारत दुनिया में सबसे तेजी से विकसित होता कारोबार बन चुका है विराम मगर पिछले कुछ समय से सरकार की नीतियों और नियामक कठोरता की वजह से कंपनियों पर देनदारियां बढ़ती गईं विराम उन्हें स्पेक्ट्रम की फीस चुकाना भारी पड़ने लगा विराम इसलिए अब तक कंपनियां अपनी दरों में कई बार बढ़ोतरी भी कर चुकी हैं कॉमा फिर भी आइडिया, वोडाफोन और एयरटेल देनदारियों के भारी बोझ से दबी हुई हैं विराम विदेशी निवेश आने से उन्हें काफी राहत मिलेगी और वे अपने कारोबार को नए ढंग से प्रतिस्पर्धी बनाने में जुट सकेंगी विराम पैरा दूरसंचार के क्षेत्र में विस्तार पर केंद्र सरकार का जोर रहा है विराम डिजिटल इंडिया नारे के साथ बहुत सारी सरकारी योजनाओं और गतिविधियों को इंटरनेट से जोड़ा गया है विराम जब तक दूरसंचार की पहुंच सुगम और विश्वसनीय माध्यम के रूप में स्थापित नहीं किया जाएगा कॉमा तब तक लोगों को सही ढंग से योजनाओं का लाभ पहुंचा पाना संभव नहीं होगा विराम अभी कोरोना काल में जिस तरह इंटरनेट के माध्यम से ही बच्चों की पढ़ाई लिखाई संभव हो सकी कॉमा उसमें दूरसंचार कंपनियों की भूमिका ज्यादा महत्वपूर्ण साबित हुई है विराम मगर अब भी दूर दूर दराज के गांवों तक तेज गति से।
इंटरनेट की सुविधा उपलब्ध न होने से कई तरह की दिक्कतें पेश आ रही हैं। विराम। दुनिया के तमाम विकसित देश संचार के मामले में हमसे कहीं आगे हैं कॉमा जब तक उनकी गति से हम चलना नहीं सीखेंगे कॉमा कारोबार आदि के मामले में भी पीछे बने रहेंगे। विराम। इसलिए सरकार के ताज़ा फैसले से दूरसंचार कंपनियों को नई ऊर्जा मिलेगी और स्वाभाविक रूप से इसका लाभ आम नागरिकों को मिल सकेगा। विराम। पैरा। किसी भी देश में लोकतंत्र अपने नतीजे में भ्रामक हो सकता है कॉमा अगर वहां चुनाव में वोट लेने के लिए राजनीतिक दल मतदाताओं को पैसे या तोहफों का प्रलोभन दें। विराम। लेकिन हमारे यहाँ ऐसी शिकायतें आम पाई जाती रही हैं कॉमा जिसमें किसी पार्टी के उम्मीदवार की ओर से अपने चुनाव क्षेत्र में वोट के बदले अघोषित रूप से धन या कोई अन्य सामान देने का आश्वासन दिया जाता है। विराम। लेकिन यह प्रवृत्ति तब ज्यादा अफसोसनाक शक्ल अख्तियार कर लेती है कॉमा जब राजनीतिक पार्टियां खुलेआम अपनी चुनावी सभाओं या यहां तक घोषणा पत्रों तक में मतदाताओं को नकदी हस्तांतरण की पेशकश करने लगती हैं। विराम। निश्चित तौर पर यह लोकतंत्र का मजाक बनाने से कम नहीं है और ऐसे मसलों पर चुनाव आयोग को सख्त कार्रवाई करनी चाहिए। विराम। विडंबना यह है कि न तो चुनाव आयोग अपनी ओर से ऐसे मामलों में कोई पहल करता है और न शिकायतों पर ही गंभीरता दिखाई जाती है। विराम। इसलिए दिल्ली उच्च न्यायालय ने बुधवार को चुनाव आयोग से बिल्कुल वाजिब सवाल किया है कि उसने उन राजनीतिक दलों के खिलाफ कार्रवाई क्यों नहीं की कॉमा जिन्होंने भ्रष्ट आचरण पर दिशा निर्देशों का उल्लंघन किया और अपने घोषणा पत्र तक में मतदाताओं को धन देने का प्रस्ताव दिया। विराम। पैरा। इस मसले पर चुनाव आयोग को नोटिस जारी करने के अलावा दिल्ली हाई कोर्ट ने उस याचिका पर केंद्र सरकार से भी जवाब मांगा है कॉमा जिसमें दावा किया गया था कि वोट के बदले नोट का वादा जन प्रतिनिधित्व अधिनियम की धारा 123 का उल्लंघन करता है। विराम।
ज़ाहिर है कॉमा अगर लोकसभा या विधानसभा चुनावों के दौरान किसी उम्मीदवार या पार्टी की ओर से मतदाताओं को यह कहा जाता है कि अगर वे उन्हें वोट दें तो इसके बदले नकदी या तोहफा दिया जाएगा कॉमा तो यह कानूनन अपराध है विराम। लेकिन अमूमन हर चुनाव में ऐसे मामले संज्ञान में आते हैं कॉमा जिनमें लोगों का वोट लेने के लिए इस तरह का प्रलोभन परोसा गया विराम। यह वैसी प्रवृत्तियों के अलावा है कॉमा जिसमें मतदान के दिन या उससे ठीक पहले मतदाताओं के बीच चोरी छिपे नकदी या शराब बांटकर उनका वोट हासिल करने की कोशिश की जाती है विराम। यानी पर्दे के पीछे चलने वाली गतिविधियां जहां आम लोगों की दृष्टि में अवैध और गलत होती हैं कॉमा वहीं पार्टियों की ओर से सभाओं या घोषणा पत्रों में जब इस तरह की पेशकश की जाती है तो उसके प्रति नजरिया बदल जाता है विराम। यह इस अवैध हरकतों की ज्यादा बड़ी जटिलता है विराम। स्टॉप।